Everyone, good morning and welcome back to my channel. तो जी दिन है बुधवार का, सुबह के करीब साढ़े आठ से पौने नौ के बीच का टाइम है। तो आज जो है मेरी मॉर्निंग थोड़ा सा लेट हुई है और रीज़न आपको बताती हूँ। सबसे पहले मैं ये बता दूँ कि आज जो है नाश्ते में मैं पोहा बनाने वाली हूँ अपने लिए और वंशिका के पापा के लिए। बच्चे जो है नाश्ता कर चुके हैं, उन्होंने चाय के साथ रस खा लिए थे, तो उनको पोहा वगैरह नहीं खाना था। और मेरी भी जो है आज तबीयत ठीक नहीं थी, तो मतलब मेरी तबीयत भी ख़राब थी, वंशिका की भी तबीयत ख़राब थी, तो इसी वजह से बच्चे भी आज स्कूल नहीं गए। तो हुआ ये कि नाइट में ना मुझे फ़ीवर आ गया था, न जाने क्यों। एक तो मौसम भी ऐसा ही है ना, चेंज हो रहा है, एकदम से बारिश हो जाती है, फिर बहुत तेज़ गर्मी, तो बस इसी वजह से जो है तबीयत ठीक नहीं थी, तो मैं सुबह उठ ही नहीं पाई, बच्चों को भी स्कूल नहीं भेज पाई। तो बस यहाँ पर जो है मैं हल्का फुल्का नाश्ता बना रही हूँ, आलू वाला पोहा, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो पोहे को मैंने जो है ना धो लिया था और उसमें बिल्कुल चुटकी भर चीनी ऐड कर दी थी। चीनी ऐड करने से क्या होता है ना, पोहा चिपकता नहीं है, बहुत अच्छे से खिला खिला बनता है। साथ ही साथ मैंने दो आलू ले लिए हैं जिनको कि बारीक कट करूँगी मैं, और एक प्याज लिया है, इसको भी बारीक बारीक कट कर लेंगे और दोनों ही चीज़ों को ना एक साथ ही कट करेंगे। बहुत से लोग मूंगफली वगैरह डाल के भी पोहा बनाते हैं, बट मुझे पसंद नहीं आता है। मैं अपनी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ जैसे मैं खाती हूँ, और एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा अगर आप आलू लवर हैं तो आ, मतलब दही के साथ ये पोहा बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। तो बस यहाँ पर प्याज भी मैंने बारीक बारीक लंबे लंबे कट कर लिए हैं। कढ़ाई जो है गर्म हो गई है, उसमें ऑयल डाला है, मस्टर्ड ऑयल, साथ में मस्टर्ड सीड्स डाले हैं और हींग डाली है, साथ में कड़ी पत्ता डाला है। और अब ये जो आलू और प्याज हमने कट करके रखे थे ना, ये एक साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे। ये दोनों चीज़ें एक साथ इसलिए ऐड करेंगे क्योंकि ऐसे ऐड करने से प्याज भी ब्राउन हो जाते हैं और साथ ही साथ आलू जो है ना वो भी पक जाते हैं बहुत अच्छे से। इसी बीच मैंने इसमें दो से तीन हरी मिर्च भी कट करके ऐड कर दी है। तो यहाँ पर मैंने एक बार चेक किया था तो आलू पक चुके थे। अभी मैंने इसमें जो मसाले होते हैं वो ऐड करे हैं। तो मसाले बस धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर मैंने इसमें ऐड किया है। और साथ ही साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पोहा। ऊपर से थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे जितना भी आपको पसंद हो। उसके बाद अच्छा सा इसको मिक्स देंगे और बिल्कुल आधा मिनट के लिए इसको ढक के पकाएंगे। तो पोहा बनके बिल्कुल रेडी है। आप चाहें तो यहाँ पर नींबू भी इसमें ऐड कर सकते हैं। आ, मुझे नींबू पसंद नहीं आता है क्योंकि हम लोगों को इसको दही के साथ खाना है। और जो आलू वाला पोहा होता है उसका जो मतलब एक अच्छा सा फ्लेवर आता है, एक टेस्ट आता है ना, वो दही के ही साथ आता है। तो ये देखिए हमारा एकदम टेस्टी सा बिल्कुल लाइट सा जो नाश्ता है वो बनके बिल्कुल तैयार है।
पर बैठ के मैं कर रही हूँ नाश्ता और वेदांश अपना स्कूल का काम कर रहा है। वंशिका भी अपना थोड़ा बहुत होमवर्क वगैरह जो है वो पूरा कर रही है। एक्चुअली हुआ ये है कि वंशिका की दो तीन दिन से थोड़ा सा तबीयत ख़राब थी और उसको कुछ हेल्थ इशू था। उसके स्कूल से भी फ़ोन आया था कि इसकी तबीयत थोड़ा सा ख़राब हो रही है, इस वजह से फिर हम इवनिंग टाइम पे जो है ना उसको डॉक्टर के पास ले गए थे। देन अभी उसकी जो है मेडिसिन वगैरह चल रही है। इसी रीज़न से जो है मैंने उसको आज स्कूल भी नहीं भेजा था। अभी जो है नाश्ता वगैरह हो चुका है, अब बारी आती है थोड़ा सा रूम वगैरह क्लीन करने की और आज सुबह उठ के जो है मैं नहाई और मैं सीधे नाश्ते में लग गई। मैंने घर भी क्लीन नहीं किया और होता है ना कभी कभी बहुत ज़्यादा लो फील करते हैं तो जब आपको फ़ीवर होता है तो आप लो फील करते ही हैं। यहाँ पर थोड़ी सी मेडिसिन खाई थी तो थोड़ा सा मुझे रिलीफ मिला। तो जब तक यही रहता है कि मेडिसिन खाई है, जब तक रिलीफ मिल रहा है ना तब तक जितने काम हो सके वो निपटा लो, वरना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो बस इधर जो है ये वाली बेडशीट मुझे चेंज करनी थी तो इसको जल्दी से चेंज कर लूँगी। बाकी आज थोड़ी बहुत हेल्प मेरी वेदांश भी करवा ही रहा था, क्योंकि उसको भी लगता है जैसे कभी मेरी तबीयत ख़राब होती है ना तो वो मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प करा देता है। वंशिका भी बहुत हेल्प कराती है, लेकिन वो अभी खुद ही ठीक नहीं है तो फिर मैंने उसे नहीं कहा कुछ काम करने के लिए। और वेदांश ने थोड़ा बहुत रूम वगैरह ठीक कर दिए थे तो बस यहाँ पर मैंने भी इस वाले रूम की बेडशीट वगैरह ठीक कर दी है। और दूसरे रूम में तो मुझे इतना ज़्यादा कुछ काम होता नहीं है करने को, क्योंकि वहाँ पर कोई रहता भी नहीं है, बच्चे ही रहते हैं थोड़ा बहुत देर के लिए। तो वहाँ की बेडशीट वगैरह भी मैं काफ़ी दिन में चेंज करती हूँ और वैसे भी वो ठीक रहती है। उसके बाद जो है मैं अगेन किचन में आ गई हूँ, क्योंकि मुझे अभी दोपहर के खाने की भी तैयारी करनी है। तो ऐसा है कि बच्चों ने सुबह का नाश्ता बस ऐसे ही किया था, तो दिन में उन्हें बहुत जल्दी भूख लग जाने वाली है। यहाँ पर मैं बच्चों के फेवरेट कढ़ी और चावल बनाऊंगी आज। और काफ़ी सारे लोग बोलेंगे कि सावन में कढ़ी नहीं बनाते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग मानते हैं कि सावन में कढ़ी दही का यूज़ नहीं करना चाहिए, बट मैं सच बताऊं तो हम लोग करते हैं, क्योंकि हम लोग नहीं मानते ये सारी चीज़ें। हो सकता है दही सावन में इसलिए बोलते होंगे क्योंकि दही थोड़ा सा नुकसान करती है बरसात के टाइम पे। सकता है सब लोग इसीलिए अवॉइड करते हों, लेकिन बच्चों को बहुत पसंद है कढ़ी चावल, तो इसीलिए जो है उनकी पसंद का मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो दही काफ़ी सारी मैंने रखी हुई थी जमी हुई, और थोड़ी सी ना जिस दिन व्रत था उस दिन मैंने इसको जमाया था, तो काफ़ी सारी जमी हुई थी, तो इतनी ज़्यादा तो यूज़ में आती नहीं है, तो उसका सोचा मैंने कढ़ी बन जाएगी, तो ये जो है ना दोनों टाइम काम आ जाएगी, मतलब दोपहर में भी और नाइट में भी। तो उधर जो है कढ़ी मैंने चढ़ा दी है, उसके बाद जब तक कढ़ी पकेगी तब तक अपने कपड़े वगैरह ये मशीन में लगा लेते हैं। हालांकि बाहर हो रहा है बारिश का मौसम और पता नहीं कब किस टाइम पे बारिश आ जाए, क्योंकि सुबह उठी थी एक बार तो हल्की फुल्की बारिश हो रही थी, अगेन बारिश का मौसम होने लगा है। तो चलिए स्टैंड है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप लोग बहुत बार पूछते हैं ये स्टैंड आपने कहाँ से लिया, तो मैं अब हर बार बताती हूँ स्टैंड लोकल मार्केट से लिया है। इक्कीस सौ रुपये का मुझे स्टैंड पड़ा था। ऑनलाइन मैंने भी चेक किया था, ऑनलाइन इसका प्राइस बहुत ज़्यादा था, इसलिए मैंने ऑनलाइन इसको नहीं परचेज़ किया है। तो अगर आप लोगों को भी लेना हो ना तो लोकल शॉप से आप लोग ले सकते हैं।
कितना तेज़ तूफान आ रहा है, लोगों के तो कपड़े भी गिर रहे हैं बालकनी से।
और यहाँ पे और यहाँ पे बच्चे मस्त मज़े कर रहे हैं।
देखो कितनी तेज आ रहा है।
और यहाँ पे हम बच्चे आराम से हवा का मज़ा ले रहे हैं।
देखिए पीछे,
सबसे कंजूस बच्चे।
हाय हाय,
देखो पापा कितनी तेज आ रही है अब।
तो बादल देख
क्या?
बादल देख रहा है? देख।
अरे
बादल नहीं देख रहा कैसे बादल।
बाहर चल रही है बहुत तेज़ बारिश और अंदर बन रहे हैं गर्मा गर्म पकौड़े। तो वैसे तो मन करता है ना ऐसे पकौड़े चाय के साथ खाने का, बट बारिश ऐसे टाइम पे हुई है ना कि लंच के टाइम पे बारिश हो रही थी, तो फिर चाय पकौड़े का तो सवाल ही नहीं उठता क्योंकि अभी तो लंच करना था। तो इधर जो है जल्दी से मैंने पकौड़े जो है फ्राई कर लिए हैं। साथ ही साथ एक तरफ मैंने रख दिए थे राइस पकने के लिए, तो राइस भी बन चुके हैं, इधर कढ़ी भी बन चुकी है और बच्चों से तो वेट ही नहीं हो रहा था क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया था कि सुबह उनका नाश्ता बिल्कुल हल्का फुल्का हुआ था, फिर दोपहर में उन्हें बहुत जल्दी भूख लग जाती है। और एक चीज़ और होती है कि जैसे बच्चों का स्कूल का रूटीन सेट हो जाता है क्योंकि वो मॉर्निंग में भी नाश्ता करके जाते हैं, फिर दोपहर में उनका मतलब जिस समय लंच टाइम होता है तभी वो खाते हैं फ्रूट ब्रेक, तो बच्चों को ना थोड़ी थोड़ी देर में खाने की आदत हो जाती है। तो आज इन लोगों से भूख ही नहीं सहन हो रही थी, तो बस यहाँ पर जल्दी से मैंने बना लिए हैं पकौड़े। और अब बस एक काम रहता है, वो होता है कढ़ी में तड़का लगाने का। और ये वाली कढ़ी बहुत इजीली बनती है और इजीली इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आपको ना इसमें पहले कुछ काम नहीं करना होता, लास्ट में ही करना होता है और इस बीच आप अपने बहुत सारे काम निपटा लेते हैं। तो यहाँ पर जो है कढ़ी बनके बिल्कुल रेडी है, मैंने तड़का भी लगा दिया है। और वही बच्चों को देने के चक्कर में एक चीज़ भूल गई मैं, तड़के में ना ऊपर से लाल मिर्च डालती हूँ हमेशा, तो उससे क्या होता है कि जो कढ़ी का कलर आता है वो बहुत अच्छा आता है। तो इधर बच्चों को खाना वाना देने के बाद मैं लग गई हूँ अपना किचन समेटने में। हम लोगों को अभी लंच नहीं करना था तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा थोड़ा सा अपना काम निपटा लिया जाए, क्योंकि फिर बर्तन होते ना किचन में बहुत सारे हो जाते, तो बस इधर बर्तन वॉश कर लिए हैं मैंने। और काउंटर टॉप पे भी काफ़ी सारी चीज़ें बिखरी हुई थी, तो बस काउंटर टॉप भी मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी। हॉब मैंने अभी छोड़ दिया है, हॉब को मैं सबसे लास्ट में क्लीन करूँगी जब हम लोग भी लंच कर लेंगे उसके बाद। हेलो एवरीवन, तो जी दोपहर के बज गए हैं ठीक साढ़े तीन और मैं बैठी हूँ इस टाइम पे अपनी बालकनी में। हमारा लंच वगैरह सब कुछ हो चुका है और फाइनली आज मौसम बहुत अच्छा हो गया, इसीलिए जो है ना बालकनी के मज़े लिए जा रहे हैं। नॉर्मली तो साढ़े तीन बजे सवाल ही नहीं उठता कि आप बालकनी में बैठ जाओ, इतनी तेज़ धूप होती है। लेकिन आज इतनी तेज़ बारिश हुई थी ना करीब आधा पौन घंटे पहले, तो हम सब लोग जो है नहाने के लिए चले गए थे, मतलब मैं और साथ में वंशिका, वेदांश, जबकि वंशिका की तबीयत भी ख़राब है।
लेकिन ये मानी नहीं। और इसी वजह से ना आज ये दोनों स्कूल भी नहीं गए। मेरी भी तबीयत ख़राब थी। <laughs> मतलब मैं झूठ क्यों बोलूँ, मेरी तबीयत भी ख़राब थी, मुझे भी ना फीवर हो रहा था, बट बारिश को देख के रहा नहीं गया। तो सुबह तो मेडिसिन ली थी, मैं थोड़ी सी ठीक हुई। उसके बाद जैसे ही मतलब इतनी तेज़ बारिश हुई ना, सीधे दौड़ पड़े हम लोग नहाने के लिए। हमने सोचा चलो देख ही जाएगी, कोई बात नहीं, बारिश में नहा लेते क्योंकि बारिश कभी कभी आ रही है, बाकी फीवर तो आता ही रहता है, तो उसके लिए तो मेडिसिन ले ही लेंगे। तो फ़िलहाल तो मैं भी ठीक हूँ, फ़िलहाल वंशिका भी ठीक है। बस अभी थोड़ी बहुत देर में इनके ट्यूशन का टाइम होने वाला है ना, पूरी अपना पैक वैक करा हुआ है, बैग रखा हुआ है, तो जल्दी से बैग वगैरह लगा लो अपने।
कर लेंगे उसमें क्या है दो मिनट लगेंगे।
और अब मन करा है चाय पीने का, तो बस अभी जा रही हूँ, एक एक कप चाय बनाते हैं। वैसे तो मन नहीं करता है गर्मी में, बट ऐसा होता है ना तो बड़ा मन करता है चाय पीने का, वरना तो आप यकीन मानिए मेरी चाय बिल्कुल छूट सी गई है। कहाँ तो मैं सुबह से शाम तक तीन कप चाय आराम से पी लेती थी और अब एक भी नहीं पी जाती है। अगर मॉर्निंग में ले लूँगी तो इवनिंग में नहीं पीऊँगी, इवनिंग में अगर चाय मेरी हो जाएगी तो नेक्स्ट मॉर्निंग फिर स्किप हो ही जाता है। और अकेले भी रहती हूँ ना तो मन भी नहीं करता है। तो चलिए फ़िलहाल जो है अपने इस वाले वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। तो ये था मेरा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और किस किस के आज बहुत तेज़ बारिश हुई है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना मुझे, क्योंकि नोएडा में तो बहुत तेज़ बारिश हुई, बहुत ही ज़्यादा तेज़। और अभी भी मौसम बना ही हुआ है। चलिए बाय।